नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अनअकैडमी RPSC लाइव पर। और यहाँ पे हम बात करने वाले हैं grade second paper second SST का जो आपका पेपर है उसके बारे में बात करेंगे। ओके, तो स्पेशली अगर बात करी जाए ग्रेड सेकंड के अंदर जो आपके जितने भी टॉपिक हैं, तो ये टॉपिक वाइज जो है मैं लेके चल रहा हूँ सारे के सारे आपके क्वेश्चंस जो हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये क्लास देख रहे हैं अनअकैडमी RPSC लाइव पर, और अगर आप राजस्थान के अंदर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप जो है ये डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके अलावा आपको प्रेजेंटली अनअकैडमी पर एक ऑफर मिल रहा है, और ऑफर जो चल रहा है ये तीन दिसंबर तक हमारा ऑफर है। इसके अंतर्गत क्या है, आपको ट्वेंटी परसेंट का जो है वो ऑफ दिया जा रहा है, यानी कि बीस प्रतिशत का ऑफ आपको मिल रहा है अगर आप अनअकैडमी ज्वाइन कर रहे हैं किसी भी एग्जाम की तैयारी के लिए। एग्जाम कौन कौन से, अगर आप तैयारी कर रहे हैं यहाँ पे राजस्थान के अंदर आरएस की, आप तैयारी कर रहे हैं राजस्थान के अंदर ईओआरओ की, राजस्थान के अंदर आप तैयारी कर रहे हैं सीईटी की, या आप राजस्थान के अंदर तैयारी कर रहे हैं एसआई की, ये सारे कोर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे और ये लाइव कोर्स देखने को मिलेंगे। ज्वाइन करने के लिए आप कोड यूज कर सकते हैं TTLIVE. तो जैसे ही आप ये कोड यूज करेंगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट का ऑफ जो है वो मिल जाएगा और बीस प्रतिशत के डिस्काउंट के साथ में आप जितनी भी हमारी क्लासेस हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं। एच टेट ज्योग्राफी है, पीजी हरियाणा पीजीटी का ज्योग्राफी का है, तो दोस्त उसके लिए पीजीटी के लिए, हरियाणा पीजीटी के लिए करवाऊंगा यार मैं, मैं राजस्थान के लिए करवा रहा हूँ यहाँ पे दोस्त, है ना। तो चलिए सर यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस देखना शुरू करते हैं। तो बाकी आप लोग अगर ऐसा ही आरएस की तैयारी कर रहे हैं तो ये कोर्स जो है हमारा शुरू हो रहा है, एक दिसंबर से शुरू हो चुका है, आप ये ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी पर। ओके चलिए, तो ये तो बात हुई अपनी अनअकैडमी की। अब नेक्स्ट हम देखना शुरू करते हैं, कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे देख रहे हैं और क्वेश्चंस स्पेशली आपको जो देखने को मिलेंगे वो आ, जो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे उठाए हैं आ, कुछ अर्थ मोशन को लेके है, पृथ्वी की गतियों को लेके है। देखो अर्थ मोशन की अगर बात करी जाए तो यहाँ पे दो तरीके के क्वेश्चंस बन सकते हैं। एक तो मोशंस, यानी कि मैं बोल सकता हूँ मोशंस में आपका ये आ, जो घूर्णन गति, दैनिक गति या वार्षिक गति ये आता है, घूर्णन और परिक्रमण गति। इसके अतिरिक्त मोशंस के अंदर जियोमॉर्फोलॉजी के अंदर भी चलते हैं कुछ, है ना। मोशंस जो हैं वो ज्योग्राफी में भी चलते हैं, जियोमॉर्फोलॉजी के अंदर, जिसके अंदर आप देखते हो उत्थान देखते हो, अवतलन देखते हो, वलन देखते हो, वो भी मोशंस में आता है, उसको भी अर्थ मोशंस कहा जाता है। तो दोनों तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। तो सबसे पहले अपन यही देखना शुरू करते हैं पृथ्वी की गतियों वाले। तो पहला क्वेश्चन देखने को मिलता है, पृथ्वी की परिक्रमण मार्ग दीर्घवृत्ताकार होने के कारण पृथ्वी व सूर्य की दूरी हमेशा एक सी नहीं रहती है। तीन जनवरी को यह दूरी सबसे कम होती है, इस घटना को कहा जाता है।
देखो, पृथ्वी जो है वो सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा लगा रही है और ये परिक्रमा लगाती है किसमें, दीर्घ वृत्ताकार मार्ग के अंदर। ये जो रूट देखने को मिलता है ये है दीर्घ वृत्ताकार। सामान्यतः कई बार पूछा जाता है कि पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा लगा रही है, मैं बोलूंगा दीर्घ वृत्ताकार मार्ग के अंदर लगा रही है। अब दीर्घ वृत्ताकार मार्ग के अंदर आपको दो स्थिति देखने को मिलती है। एक स्थिति जिसके अंदर पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है, और सबसे निकट जो होती है वो स्थिति होती है आपका 3 जनवरी को, और 3 जनवरी को जो निकट स्थिति होगी उसको कहा जाता है उपसौर। और एक स्थिति होती है आपकी 4 जुलाई को। 4 जुलाई को जो स्थिति होती है, इस स्थिति के अंदर पृथ्वी सूर्य से सबसे ज्यादा अधिक दूरी पे होती है और इस स्थिति को कहा जाता है आपका अपसौर। बात आती है यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है आपको विषुव की स्थिति। देखो विषुव की स्थिति क्या होती है, ये पृथ्वी के आपका परिक्रमण के कारण ही होगी। विषुव की स्थिति भी परिक्रमण के कारण ही आपको देखने को मिलती है। आ, यहां पे आपको तीन जो है चीजें याद रखनी है, कौन कौन सी। एक तो स्थिति आती है जब सूर्य की किरणें जो हैं कर्क रेखा पे लंबवत चमकती हैं, इसको आप बोलते हो कर्क संक्रांति। एक मकर रेखा पे जो सीधी चमकती हैं उसको हम बोलते हैं मकर संक्रांति। और विषुव की स्थिति वह स्थिति जहां पे सूर्य का प्रकाश जो है वो भूमध्य रेखा पे सीधा आता है, इसको बोलते हैं अपन विषुव की स्थिति। ठीक है, तो यहां पे आप देखना शुरू करते हो, आपको चार तिथि जो है वो याद रखनी है। हर चार चार महीने के तीन तीन महीने के गैप के बाद में आपको देखने को मिलती हैं। सबसे पहले 21 मार्च, 21 मार्च को सूर्य भूमध्य रेखा पे सीधा चमकता है, विषुव की स्थिति होगी। उसके बाद में 21 जून, 21 जून को आपको देखने को मिलेगी कर्क संक्रांति। फिर उसके बाद में आपको देखने को मिलता है 23 सितंबर, 23 सितंबर को वापस भूमध्य रेखा पे चमकता है विषुव की स्थिति। और उसके बाद में देखने को मिलता है 22 दिसंबर, तो ये 22 दिसंबर देखने को मिलती है मकर संक्रांति। ठीक है, तो 21 मार्च और 23 सितंबर ये दो तिथि होती हैं जिनको विषुव की स्थिति के नाम से जाना जाएगा। ओके, पीजीटी हरियाणा, यार अब ओनली एक पोस्ट के लिए तो क्या ही फाइट करनी है तुमने, है ठीक। मतलब एक शायद 2013-14 की बात है, हरियाणा के अंदर पीजीटी निकली थी और हरियाणा में एक बाउंडेशन होती है कि पीजीटी के लिए आपका हरियाणा का जो टेट है जिसको एच टेट बोलते हैं वो क्लियर होना चाहिए। और उसके अंदर बारह तेरह जब मतलब सी टेट चला ही चला था, जब की बात बता रहा हूं मैं, उस वक्त जितनी पोस्ट निकली थी ना उतने लोग एच टेट क्वालिफाई नहीं मिले थे। जितनी पोस्टें ज्योग्राफी की निकली थी वहां पे हरियाणा में लगभग 700-800, तो 700-800 लोग एच टेट क्वालिफाई नहीं मिले थे हरियाणा में ज्योग्राफी के लिए। तो वहां पे जिन्होंने भी फॉर्म भरा था उन सबका लगभग लगभग सिलेक्शन हुआ था।
नेक्स्ट सर, अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिखाई देता है पृथ्वी की परिक्रमण गति है, तो पृथ्वी जो है परिक्रमा करती है, ठीक है, तो परिक्रमण जो गति देखने को मिलती है वो है एंटी क्लॉकवाइज और ये होती है आपकी वामावर्त मार्ग के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की परिक्रमण गति का मार्ग है, तो सूर्य के चारों तरफ परिक्रमण मार्ग, इससे पहले वाले क्वेश्चन में ही आपको दिखाई दे रहा था दीर्घवृत्ताकार, ठीक। देखो परिक्रमण जो सूर्य के चारों तरफ होता है और घूर्णन जो कि अपने अक्ष पे आपको देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी का <coughs> उपग्रह है एक सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रही है, आ, पृथ्वी की यह गति कहलाई जाती है, सॉरी पृथ्वी एक ग्रह है और सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रही है, पृथ्वी की यह गति कहलाई जाती है। तो देखो ब्रह्मांडीय गति नहीं होगी, सौर गति नहीं होगी, ये परिक्रमण गति और वार्षिक गति, घूर्णन गति और दैनिक गति। देखो सामान्यतः जो घूर्णन गति होती है यानी कि अपने अक्ष पे जो रोटेट कर रही है, यानी कि पूरा एक चक्कर लगा रही है, ये घूर्णन गति होती है, इसको दैनिक गति भी कहते हैं। लगभग लगभग आपका 24 घंटे में, या मैं बोल सकता हूँ 23 घंटे 56 मिनट 4 सेकंड के आसपास जो है ये समय देखने को मिलता है इसका घूर्णन गति या दैनिक गति, जिसके फलस्वरूप निर्माण होता है दिन व रात का। मतलब यहाँ पे आपका इसके फलस्वरूप घूर्णन गति के कारण डे और नाइट जो है ये बनते हुए दिखाई देंगे। ध्यान रखना इसके फलस्वरूप ऋतु का निर्माण नहीं होता है, घूर्णन गति जो होगी इसके फलस्वरूप दिन और रात का निर्माण होगा। भाई अपने अक्ष पे पृथ्वी घूम रही है तो अपने अक्ष पे घूमने की वजह से आप मेरे को जरा ये बताओ कि भाई यहाँ पे आपका कौन सा ऋतुओं का निर्माण हो जाएगा। ऐसा तो है नहीं कि भाई 24 घंटे में अपना ऋतुओं का निर्माण होता है, नहीं होता है सर। या मौसम का निर्माण हो जाएगा, ऋतु मौसम का निर्माण नहीं होगा इस पे आपका आपके अक्ष पे घूमने से या दैनिक गति से या घूर्णन गति से। परिक्रमण गति जो कि सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा लगा रही है और अपने अक्ष पे झुके हुए होने के कारण, परिक्रमण गति को ही वार्षिक गति कहा जाता है। परिक्रमण गति यानी कि सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा और अपने अक्ष पे जो पृथ्वी का झुकाव है, इस कारण से ये दो कारण रहेंगे यहाँ पे। केवल मान लो अगर अपने अक्ष पे झुकी हुई नहीं होती, सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा करती, तो भी ऋतुओं का निर्माण नहीं होता है ना, तो भी ऋतुओं का निर्माण नहीं होता। मेनली जो ऋतुओं का निर्माण होता है वो अपने अक्ष पे झुकाव की वजह से होता है और सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा करने से होता है। मान लो अपने अक्ष पे झुकी हुई होती, सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा नहीं करती, तो ऋतुओं का निर्माण नहीं होता आपका। अपने अक्ष पे झुकी हुई है और सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा कर रही है, इन दो कारणों से ऋतुओं का निर्माण हो रहा है। तो यहां पे आप देख सकते हो सूर्य के चारों ओर जो चक्कर लगाती है, इस गति को बोलते हैं पृथ्वी की परिक्रमण गति या पृथ्वी की वार्षिक गति, जो कि एक वर्ष में पूरी होती है। इसके कारण और अक्ष पे झुके होने के कारण ऋतुओं का निर्माण होता हुआ दिखाई देता है। पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण ही समुद्र में ज्वार भाटा आते हैं। घूर्णन गति के संबंध में असत्य कथन निम्न में से हैं। कौन कौन से कथन घूर्णन गति के संबंध में असत्य हैं? पहला, पवन व समुद्री धाराओं की दिशा में परिवर्तन के लिए भी घूर्णन गति जो है जवाबदार है। क्या सही बात है कि घूर्णन गति के कारण ही पवन और समुद्री धाराओं के अंदर विक्षेप पैदा होता है? क्या यह सही बात है? दूसरा, घूर्णन गति के कारण मौसम या ऋतुओं के अंदर परिवर्तन होता है, क्या यह सही बात है?
ऋतुओं के कारण ही दिन और घूर्णन गति के कारण ही ऋतुओं का निर्माण होता है, ठीक है। और पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णन पश्चिम से पूर्व की ओर करती है। <coughs> तो यहाँ पे सिंपल सा आप बोल सकते हो कि भाई ये पहली लाइन तो आपको परेशान करने के लिए है। घूर्णन गति के कारण समुद्र में ज्वार भाटा आते हैं। घूर्णन गति के संबंध में असत्य कथन जो है वो कौन सा है, ठीक। पहला देखो, घूर्णन गति सूर्य के चारों तरफ जो है, मतलब ये यहाँ पे बात कर रहा है आपका, ध्यान रखना, घूर्णन गति की बात कर रहा है, परिक्रमण गति की बात नहीं कर रहा है। घूर्णन यानी कि अपने अक्ष पे घूमना। सिंपल सा इसका क्वेश्चन का आंसर आपको मिल गया होगा। देखो, पृथ्वी अपने अक्ष पे घूम रही है और इसी घूर्णन के कारण ये जो अपने अक्ष पे घूम रही है, आप सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हो, आप थर्ड ग्रेड की तैयारी नहीं कर रहे हो, ध्यान रखना। अपने अक्ष पे घूम रही है, इस घूमने के कारण आपका, मैंने कहा था कोरियोलिस बल का निर्माण होता है। ये अपने अक्ष पे घूमती है, इसी के कारण कोरियोलिस बल बन रहा है। अगर ये घूमना बंद कर देना तो कोरियोलिस बल ही नहीं बनेगा आपका। और जब कोरियोलिस बल नहीं बनेगा तो यहाँ पे जो आपका विस्थापन होता हुआ दिखाई देता है, किसका? वायु का, जो हवा उत्तरी गोलार्ध में दाईं तरफ और दक्षिणी गोलार्ध में बाईं तरफ घूम रही है, जो समुद्री जलधाराएं आपकी उत्तरी गोलार्ध में दाईं तरफ और दक्षिणी गोलार्ध में बाईं तरफ घूम रही हैं, जो आपके चक्रवात जो हैं ये मूव हो रहे हैं, ये सब बंद हो जाएंगे उसी दिन। चक्रवात का निर्माण ही नहीं होगा। चक्रवात का निर्माण भी इसी की वजह से होता है, पृथ्वी के घूर्णन की वजह से। अगर घूर्णन बंद हो जाए तो चक्रवात आपको बनते हुए नहीं दिखाई देंगे, क्योंकि हवा समकोण चलेगी। ये भी एक मेन फैक्ट है यहाँ पे। तो पवन व समुद्री धाराओं की दिशा में परिवर्तन के लिए घूर्णन गति जिम्मेदार है, बिल्कुल सही बात है। अपने अक्ष पे घूमने के कारण पवन में विक्षेप होता है, कोरियोलिस बल का निर्माण होता है और साथ में जलधाराओं की दिशाओं में भी परिवर्तन होता है। घूर्णन गति से मौसम या ऋतुओं का परिवर्तन होता है? नहीं होता साहब, बिल्कुल नहीं होता है। अपने अक्ष पे कितना ही घुमा लो, मौसम ऋतु नहीं बनेंगे जब तक सूर्य के चारों तरफ चक्कर नहीं लगाएगी, है ना। तो ये ऋतुओं का निर्माण जो होता है ये परिक्रमण से होता है, ना कि घूर्णन से होता है। दूसरा बिल्कुल गलत है, घूर्णन के कारण दिन और रात बनते हैं, बिल्कुल सही बात है, घूर्णन के कारण ही दिन और रात का निर्माण होता है। और पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णन पश्चिम से पूर्व दिशा की तरफ करती है, यह भी सही बात है आपका। अब देखो सामने वाला आपसे ये पूछ बैठे, ये तो अपना कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि घूर्णन गति के कारण जो है वो दिन और रात बनते हैं। अगर आपसे पूछ ले कि हमारी पृथ्वी पर ध्रुवों पर छह माह के दिन व छह माह की रात पाई जाती है, है ना, ध्रुवों पर आपको सदैव छह माह के दिन और छह माह की रात देखने को मिलेंगी, तो ये किसकी वजह से? क्या ये छह माह के दिन और छह माह की रात घूर्णन की वजह से है? नहीं सर, ये घूर्णन की वजह से नहीं होंगे छह माह के दिन और छह माह के रात। ये किसकी वजह से होंगे छह माह के छह दिन और छह माह की रात? एक तो अपने अक्ष पे पृथ्वी का झुकाव, पृथ्वी अपने अक्ष पे साढ़े तेईस डिग्री के कोण पे झुकी हुई है। दूसरा कारण यहां पे देखने को मिलेगा सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा। ये ध्यान रखना, दिन और रात का निर्माण जो होता है वो होता है घूर्णन गति के कारण, और ध्रुवों पर जो छह माह के दिन और छह माह की रात बनती हैं वो बनते हैं अपने अक्ष पे झुकाव और सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा के कारण। ये आपको शायद क्लियर होगा बिल्कुल। कैसे सर? मान लो फॉर एग्जांपल ये अर्थ का ये वाला सेंटर मेरे को दिखाई दे रहा है सूर्य के चारों तरफ, आपको दक्षिणी भाग दिखाई देगा। अब दक्षिण में दिन है, पृथ्वी अपने अक्ष पे कितना ही घूम ले, ठीक, ये दक्षिण में आपको हमेशा दिन दिखाई देगा, दक्षिण गोलार्ध आपको पूरा दिखाई दे रहा होगा, दक्षिणी ध्रुव आपका। अब पृथ्वी इस तरीके से आ जाए, इस तरीके से जब आएगी तो आपको उत्तरी गोलार्ध सामने दिखाई देगा। अब उत्तरी गोलार्ध पे कंटिन्यू दिन रहेगा, दक्षिणी गोलार्ध पे कंटिन्यू रात रहेंगी, ठीक है। तो ये पृथ्वी का सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा के कारण ध्रुवों पे छह माह के दिन और छह माह की रात जो है ये बनती हुई दिखाई देती हैं। क्लियर है सर? बताओ फटाफट। दिव्या हेलो, <coughs> मनोज भाई हेलो। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, पृथ्वी गतिशील पिंड है, इसकी गतियों को कितने प्रकार की है, मतलब गतियां, गतियां जो हैं कितने प्रकार की होती हैं। क्वेश्चन गलत टाइप कर रखा है। पृथ्वी गतिशील पिंड है, इसकी गति है, ठीक, तो मतलब दैनिक दैनिक गति है, तो दैनिक गति है तेईस घंटे छप्पन मिनट चार पॉइंट नौ सेकंड। गति पृथ्वी की दो प्रकार की होती है, एक तो होती है दैनिक गति, दैनिक गति को आप बोलते हो घूर्णन गति, और एक होती है क्या, पृथ्वी की वार्षिक गति, वार्षिक गति को अपन बोलते हैं परिक्रमण गति, ठीक है। ये दो तरीके की गतियां देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, दैनिक गति के कारण दिन रात का निर्माण होता है, इसे कहा जाता है पृथ्वी की कलाएं, परिक्रमण गति, घूर्णन गति या आंतरिक गति। देखो कलाएं जो है ना वो चंद्रमा की होती हैं, वो पृथ्वी की नहीं होती हैं। कलाएं जो हैं वो चंद्रमा की दिखाई देंगी, पृथ्वी की नहीं दिखाई देंगी। दैनिक गति के कारण दिन रात का निर्माण होता है। दैनिक गति ही आपका किस नाम से जानी जाती है, घूर्णन गति। आंतरिक गति नाम की पृथ्वी में कोई चीज नहीं है। परिक्रमण गति सूर्य के चारों तरफ जो परिक्रमा लगाई जा रही है उसको परिक्रमण गति के नाम से जाना जाता है, ठीक है सर। तो इसका आंसर क्या होगा, ए आंसर होगा घूर्णन गति, सही आंसर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आपका अपसौर, जस्ट अभी मैंने थोड़ी देर पहले बात करी है आपसे। देखो लोग जो है ना बड़ा कंफ्यूज होते हैं सामान्यतः उपसौर और अपसौर के अंदर, उपसौर और अपसौर के अंदर, है ना। देखो ध्यान रखना, एक सिंपल सा तरीका आप याद रखना। जैसे सामान्यतः अपन बोलते हैं कि साहब राष्ट्रपति है और राष्ट्रपति के निकट जो है वो देखने को मिलता है क्या, उपराष्ट्रपति, जस्ट निकट, राष्ट्रपति के निकट क्या है, उपराष्ट्रपति है। उप जो होगा वो उसके निकट होगा, उप जो होगा वो उसके निकट वाला होगा, उपपद जो है वो निकट के लिए लिया जाता है। तो अगर मुझसे पूछे उपसौर, तो उपसौर की स्थिति होती है सबसे निकट, उपसौर की स्थिति होती है सबसे निकट, है ना।
और ये निकट की स्थिति देखने को मिलती है कब आपका? तीन जनवरी को, तीन जनवरी को। और अपसौर, अपसौर होता है आपका सबसे दूर, और ये स्थिति होती है आपका क्या? चार जुलाई को। जो ग्रेड थर्ड की तैयारी कर रहे हैं उनकी क्लास रात को नौ बजे से कंटेंट की, इसी चैप्टर की आज क्लास है रात को नौ बजे से, जो ग्रेड थर्ड की तैयारी कर रहे हैं। और ग्रेड सेकंड के अंदर जो टॉपिक है तो आप वो रीट वाली कैटेगरी में आज रात को नौ बजे क्लास देख सकते हो, प्लस क्लास मेरी। <coughs> अब देखो यहां पे बात आती है, ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है। एग्जामिनर इस क्वेश्चन को थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड करता है, थोड़ा सा मुश्किल करता है, थोड़ा सा हार्ड करता है। कैसे हार्ड करता है? एग्जामिनर आपसे बोलता है कि तीन जनवरी को पृथ्वी सूर्य के सर्वाधिक निकट पाई जाती है और ये उपसौर की स्थिति होती है। आपको ही पता है साहब कि हाँ जी मैंने मान लिया कि ये तीन जनवरी जो है, तीन जनवरी को पृथ्वी जो है वो सूर्य के सबसे ज्यादा निकट होगी और यहां पे क्या देखने को मिलता है आपका, ये स्थिति जो देखने को मिलती है उपसौर की स्थिति मेरे को देखने को मिलती है। अब एग्जामिनर आपके साथ में क्या खेलता है, वो ये कह, कहता है कि साहब ये उपसौर की स्थिति तो है, पर ऐसी स्थिति के अंदर भारत में शीत ऋतु क्यों पाई जाती है, भारत के अंदर तापमान कम क्यों पाया जाता है, है ना। भारत के अंदर जो है वो तापमान कम क्यों पाया जाता है? तीन जनवरी को आप देखते हो भाई सूर्य के सबसे ज्यादा निकट है अपन, फिर भी अपने को ठंड देखने को मिल रही है, है ना। गर्मी तो है ही नहीं भारत के अंदर। तो ध्यान रखना ये तीन जनवरी के आसपास जो सूर्य होता है ये मकर रेखा के निकट या मकर रेखा के निकट जो है इसकी किरणें या इसका प्रकाश सीधा पड़ता है। कर्क रेखा पे इसका प्रकाश जो है तिरछा पड़ता है। तो भारत में शीत ऋतु के अंदर या तीन जनवरी को तापमान कम होने का कारण जो है यह है कि भारत का कर्क रेखा के निकट अवस्थित होना, यह इसका आंसर होगा आपका। ठीक, अब आपके दिमाग में यह भी क्वेश्चन आएगा कि साहब चार जुलाई की आप स्थिति हमें बता रहे हो, तो चार जुलाई को जो है सूर्य से सबसे ज्यादा दूरी पे रहती है पृथ्वी, और चार जुलाई को जो है सूर्य का प्रकाश कर्क रेखा पे सीधा आता है, यानी कि मकर रेखा पे जो है वो क्या देखने को मिलेगी, यहाँ पे चार जुलाई के दिन ठंड देखने को मिलेगी। हाँ साहब बिल्कुल चार जुलाई के दिन जो है मकर रेखा पे आपका ठंड के दिन होंगे या शीत ऋतु पाई जाएगी। तो ये शीत ऋतु मतलब गर्मियों के अंदर जो है अगर हम देखना शुरू करते हैं उत्तरी गोलार्ध में यानी कि भारत के अंदर दक्षिणी गोलार्ध की तुलना में गर्मी कम पड़ती है, और सर्दियों के अंदर जितनी ठंड अपने पड़नी चाहिए ना उससे कम ठंड अपने यहां पे रहेगी। आप तीन जनवरी को देखते हो सूर्य के निकट हैं अपन, कर्क रेखा पे हैं। अगर सूर्य के निकट नहीं होते तो तीन जनवरी को जो ठंड पड़ती उससे ज्यादा ठंड होती भारत के अंदर, और चार जुलाई को जितनी गर्मी रहती उससे ज्यादा गर्मी रहती भारत के अंदर। अब क्वेश्चन बनता है सर कितने प्रतिशत का अंतर होता है उत्तरी गोलार्ध में दक्षिणी गोलार्ध की तुलना में कितने प्रतिशत ठंड कम होती है और कितने प्रतिशत गर्मी कम पाई जाती है। तो ध्यान रखना सात प्रतिशत। उत्तरी गोलार्ध में दक्षिणी गोलार्ध की तुलना में सात प्रतिशत ठंड जो है वो कम होती है और सात प्रतिशत गर्मी कम होती है। दक्षिणी गोलार्ध में उत्तरी गोलार्ध की तुलना में, यानी कि ऑस्ट्रेलिया में भारत की तुलना में सर्दी भी सात प्रतिशत अधिक होगी और गर्मी भी सात प्रतिशत अधिक होगी। आपने देखा होगा दिसंबर आ जाएगा अभी दिसंबर जनवरी के अंदर, वहां पे ग्रीष्म काल चल रहा होगा ऑस्ट्रेलिया का। अभी ऑस्ट्रेलिया के अंदर इतनी तेज गर्मी होगी कि वहां पे नेचुरली बुश फायर शुरू हो जाएगा। बुश फायर मतलब वहां के जंगलों के अंदर प्राकृतिक रूप से आग लगनी शुरू हो जाएगी। वहां पे सामान्यतः लगती है। आपने वर्ष 2020 के अंदर जनवरी के अंदर न्यूज में पढ़ा होगा कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर हुआ बुश फायर स्टार्ट, यानी कि ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में लगी आग, और वो इतनी ज्यादा फैल गई कि वहां पे कंट्रोल करना मुश्किल पड़ गया उनके लिए, है ना। वो यही कारण, प्राकृतिक रूप से आग लगती है, ऐसा नहीं है कि ऑस्ट्रेलिया में लोग लगाते हैं, प्राकृतिक रूप से लगती है। क्यों? क्योंकि वहां पे उत्तरी गोलार्ध की तुलना में गर्मी अधिक देखने को मिलती है। तो उपसौर अपसौर का यह प्रभाव होता है। उपसौर और अपसौर के कारण उत्तरी गोलार्ध के अंदर दक्षिणी गोलार्ध की तुलना में सात प्रतिशत कम गर्मी और दक्षिणी गोलार्ध की तुलना में सात प्रतिशत कम सर्दी जो है वो देखने को मिलेगी। ठीक है, आगे चलते हैं सर। अगला क्वेश्चन देखने को मिलता है आपको यहाँ पे क्या, आ, लंदन में अपराह्न दो बज रहे हैं तो भारत में साढ़े सात अपराह्न का समय होगा। भारत ग्रीनविच के पूर्व में साढ़े बयासी डिग्री पूर्व पर अवस्थित है। सर देखो सीधा सा अंतर जो दिखाई दे रहा है आपको, दो के बाद तीन चार पांच छह सात साढ़े सात। लंदन में दोपहर के दो बज रहे हैं तो भारत के अंदर ये कह रहा है कि भाई साहब भारत के अंदर जो है आपके क्या बज रहे होंगे यहाँ पे साढ़े सात, सही बात है बिल्कुल। भारत जो है ग्रीनविच जो वैश्विक समय रेखा है उससे प्लस फाइव थर्टी जीएमटी पर अवस्थित है, यह भी बात हो सकती थी। या भारत जो है वो ग्रीनविच से साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर पर अवस्थित है, दोनों बात सही है और इसी कारण से ये साढ़े पांच घंटे का वेरिएशन आ रहा है। तो कथन कारक सही है और ये इसकी क्या करता है, व्याख्या करता हुआ दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन दिखाई देता है कि आपका <coughs> एबीसी कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। कुछ देशों का देशांतरीय विस्तार देशांतरीय विस्तार अधिक होता है जिसके कारण वहां एक से अधिक मानक समय अपनाए जाते हैं। बिल्कुल सही बात है। विश्व में सर्वाधिक जो है समय रेखाएं आपको रूस में देखने को मिलेंगी, कनाडा में देखने को मिलेंगी, अमेरिका में देखने को मिलेंगी। क्यों? क्योंकि उनका देशांतरीय विस्तार अधिक है। बिल्कुल सही बात है, उन्होंने एक से अधिक मानक समय अपना रखे हैं। पृथ्वी को एक एक घंटे वाले 24 समय कटिबंध समय क्षेत्रों में बांटा गया है। एक एक घंटे वाले 24 समय क्षेत्रों में, यानी कि 24 घंटे में बांटा गया है संपूर्ण पृथ्वी को, एक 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 घंटे वाले। सही बात है ये भी। प्रत्येक समय क्षेत्र में 15 डिग्री देशांतर तक के क्षेत्र को घेरा जाता है। प्रत्येक समय मतलब प्रत्येक एक घंटे के अंदर 15 डिग्री देशांतर को बांटा जाता है, यह भी सही बात है। हमेशा हम बोलते हैं 15 डिग्री देशांतर बराबर एक घंटा, ठीक है, मतलब 15 डिग्री देशांतर में हमेशा एक घंटे का फर्क देखने को मिलेगा।
एक डिग्री देशांतर में आपको चार घंटे का, चार मिनट जो है उसका फर्क देखने को मिलेगा, ठीक। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है उपरोक्त सभी जो हैं वो सही हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, ऋतुएं निम्नलिखित कारणों में से किस कारण से होती हैं या ऋतुओं का निर्माण किस कारण से होता है? ये वही क्वेश्चन है दोस्त जो मैं पहले आपको बोल चुका हूँ। मकर रेखा पर सूर्य की सीधी किरणें साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण पर पड़ती हैं। देखो इससे ऋतु का कोई निर्माण का काम नहीं है। पृथ्वी का परिक्रमण और एक ही दिशा में उसके अक्ष का झुकाव, पृथ्वी को अपने अक्ष पर इर्द गिर्द घूर्णन के कारण आभामंडल, ये कोई कारण नहीं होगा। और पृथ्वी अक्ष अपने कक्षीय सतह से साढ़े छियासठ डिग्री का कोण बनाता है। देखो सर ये बात तो सही है, कक्षीय सतह से हम साढ़े छियासठ मतलब आप मतलब अक्षीय तल के सहारे आप साढ़े तेईस डिग्री के कोण पे हो और आप कक्षीय सतह से जो है साढ़े छियासठ के कोण पे हो, ये सही बात है। पर ऋतुओं का जो निर्माण होता है ये सूर्य के चारों तरफ परिक्रमण और पृथ्वी का एक ही अक्ष पे झुकाव होने के कारण आपको होता हुआ दिखाई देगा। तो आंसर जो है वो क्या दिखाई देगा, बी आपका, ठीक। चलिए सर नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी पृथ्वी दिन की परिभाषा है? पृथ्वी पर दिन की परिभाषा कौन सी देखने को मिलती है? पृथ्वी की गति जो सूर्य के चारों ओर कक्ष में होती है, वे दिन जिस पर पूरी पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं। अर्थ डे, देशांतरों के मध्य दूरी, पृथ्वी का अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा। दैनिक गति, दैनिक गति अपने अक्ष पे पूरा चक्कर लगाना जो है, ये यहाँ पे ये दैनिक गति की बात कर रहा है, ठीक है। दैनिक गति वही होगी, पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में जो समय लगाती है उसको अर्थ डे जो है ये आपका यही होना चाहिए साहब, अर्थ डे आपका, हाँ अर्थ डे इसको ही बोलेंगे अपन, है ना। अर्थ डे आपका यही कहलाया जाएगा। पृथ्वी का अपने अक्ष पर मतलब पूरा चक्कर लगाना, इसको एक पृथ्वी दिवस कहा जाता है, संपूर्ण पृथ्वी दिवस, ठीक। एक पृथ्वी को भूआब के रूप में क्यों वर्णित किया जाता है? भूआब का मतलब क्या होता है? इसको बोलते हैं अपन जियोड शेप। भूआब मतलब जियोड, पृथ्वी की जो आकृति है वो भूआब के रूप में है, जियोड शेप में है, वृत्ताकार नहीं है अपनी पृथ्वी आकृति इसकी। तो पृथ्वी की दो तिहाई सतह जल से ढकी हुई है, ये इसलिए भूआब नहीं बोलेंगे। जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ केवल पृथ्वी पर पाई जाती हैं। देखो जीवन के लिए जहाँ पे अनुकूल परिस्थितियाँ पाई जाती हैं या वह क्षेत्र जहाँ पे जल आपका तरल अवस्था में मिल रहा है, तरल अवस्था इन द सेंस, मान लो अगर हम सूर्य के बहुत निकट होते तो हमारे यहाँ पे जल जो है वो वाष्पीकृत होता, वो गैस के रूप में होता। और अगर हम सूर्य से बहुत ज्यादा दूर होते तो जल जो है वो हमारे यहाँ पे ठोस अवस्था के अंदर होता, बर्फ के रूप में होता। पृथ्वी पर आप जल देखते हो तरल अवस्था में देखने को मिलता है। इस अवस्था को कहा जाता है आपका गोल्डीलॉक जोन।
पृथ्वी जो है वो सूर्य से किस पे है? गोल्डीलॉक जोन जो है उस पर अवस्थित है। गोल्डीलॉक जोन का मतलब आपकी ऐसी दूरी जहां पे जल जो है तरल अवस्था में है और जीवन संभव है, है ना। तो जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियां केवल पृथ्वी पर पाई जाती हैं। बात सही है कि यहां पे पाई जाती हैं। पृथ्वी ध्रुवों के पास से थोड़ी चपटी है। अब देखो जियोड शेप जो है ना, भुआब आकृति, वो इसलिए कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी जो है वो ध्रुवों पे से क्या दिखाई देगी आपको? चपटी दिखाई देगी। ध्रुवों पे से पृथ्वी जो है <coughs> मतलब ऊपर से और नीचे से फ्लैट है, और इस जियोड शेप के कारण इस आकृति के प्रभाव जो देखने को मिलेंगे वो क्या देखने को मिलेंगे? एक तो ध्यान रखना, ये ध्रुवों पे से चपटी, इसकी जो आकृति जो है आप बोल सकते हो कि साहब संतरे की तरह दिखाई देती है पृथ्वी। दूसरा मैं बोल सकता हूं इस आकृति का प्रभाव यह रहेगा कि जो ध्रुव देखने को मिलते हैं इन ध्रुवों पर गुरुत्वीय बल अधिक देखने को मिलता है। ठीक, ध्रुवों पर गुरुत्व जो है वो आपको अधिक देखने को मिलेगा इस जियोड शेप के कारण। इसको बोलते हैं अपन भुआब आकृति या जियोड शेप। भुआब आकृति जियोड शेप किसको? बिल्कुल गोल नहीं, जहां पे आपको ऊपर से और नीचे से चपटी दिखाई देगी। तो यहां पे आप देखते हो तो भूमध्य रेखा की तरफ जो है ध्रुवों से दूरी, या मैं बोल सकता हूं पृथ्वी के आंतरिक भाग की तरफ जो है ध्रुवों से दूरी कम होती है। भूमध्य रेखा से जो है आंतरिक भाग की दूरी अधिक होती है। भूमध्य रेखा पे गुरुत्वीय बल कम पाया जाता है और ध्रुवों पे गुरुत्वीय बल अधिक पाया जाता है। कारण यही है पृथ्वी की भूआभ आकृति का होना या जियोड शेप का होना आपका। ठीक, ये भी क्वेश्चन एक सही है कि पृथ्वी से चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है। क्यों दिखाई पड़ता है? चंद्रमा केवल पृथ्वी का चक्कर लगाता है परंतु अपने अक्ष पर चक्कर नहीं लगाता। क्या ये बात सही है क्या कि चंद्रमा अपने अक्ष पे चक्कर नहीं लगाता है, चंद्रमा केवल पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर लगाता है, मतलब परिक्रमण कर रहा है, घूर्णन नहीं कर रहा है चंद्रमा। सर गलत बात है, चंद्रमा घूर्णन और परिक्रमण दोनों करता है। और ध्यान रखना इसकी घूर्णन और परिक्रमण गति समान है। घूर्णन और परिक्रमण गति जो है चंद्रमा की समान है। चंद्रमा जो है वो अपने अक्ष पे चक्कर लगाता है, ठीक है, और घूर्णन और परिक्रमण गति लगभग लगभग समान है चंद्रमा की। चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर नहीं लगाता, ये तो बिल्कुल गलत है, ये तो बिल्कुल ही गलत है। चंद्रमा अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने मर करने में कहीं अधिक समय पृथ्वी का चक्कर पूरा करने में लेता है, यह भी गलत बात है। अगला दिखाई दे रहा है, देखो मतलब यह है कि अपने अक्ष पे एक चक्कर लगाएगा, उससे कहीं ज्यादा पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर करने में समय लगाता है, गलत बात है ये आपका। बराबर समय में लगभग लगभग 29 दिन में पृथ्वी के चारों तरफ एक चक्कर लगाएगा और लगभग लगभग 29 दिन में ही अपने अक्ष पे एक चक्कर लगाएगा। घूर्णन और परिक्रमण गति दोनों समान है इसके।
चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करने में जितना समय लेता है उतना ही समय अपने अक्ष पर एक चक्कर करने में लेता है। यह बिल्कुल सही दिखाई देगा और यही कारण है पृथ्वी से सदैव हम चंद्रमा का एक ही हिस्सा देख पाते हैं, दूसरा हिस्सा कभी नहीं दिखाई देगा पृथ्वी से। पृथ्वी से चंद्रमा का आप केवल केवल एक क्षेत्र देखते हो, दूसरा क्षेत्र हमें कभी भी दिखाई नहीं पड़ता है या दूसरा क्षेत्र हम कभी भी नहीं देखते हैं आपका। हाँ जी सर, ये ग्रेड थर्ड ग्रेड सेकंड दोनों के टॉपिक हैं ये ये ग्रेड सेकंड और ग्रेड थर्ड जो है दोनों के कुछ पेपर हैं आपका, है ना। ये दोनों का क्वेश्चन है आपका, दोनों में दिखाई देगा आपका। ओके, क्लियर है? आ जाओ चलो सर। जनसंख्या प्रवास वितरण, ठीक है शेखर, वो भी करवा दूंगा भाई। जनसंख्या प्रवास वितरण जो है वो भी करवा दूंगा, कल करवा दूंगा दोस्त। <coughs> 21 मार्च और 23 सितंबर को पूरी पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होता है, इसका क्या कारण है? एक ही कारण होगा, विषुव की स्थिति होगी। देख लो, सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती हैं और इस स्थिति में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर झुका नहीं होता है। सूर्य की किरणें मकर रेखा पर 21 मार्च और 23 सितंबर को मकर रेखा पर सीधी नहीं पड़ेंगी यार, गलत बात है ये, पहली लाइन गलत है। सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधी पड़ती हैं, गलत बात है। सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती हैं और इस स्थिति में एक ध्रुव का झुकाव सूर्य की ओर होता है और दूसरा दे रखा है सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त की तरफ सीधी पड़ती हैं और इस स्थिति में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर झुका नहीं होता है। देखो यहां पे जो आपको आंसर की तरफ जाना है ना, आपका आंसर क्या होगा, यहां पे ए वाला सही होगा। क्यों होगा? देखो सिंपल सा आप देखना शुरू करते हो, पृथ्वी की जो घूर्णन गति होती है ना, या मैं बोल सकता हूं परिक्रमण जो करती है सूर्य के चारों तरफ, इस परिक्रमण में चार स्थितियां बनती है भाई। एक साल में परिक्रमा लगा रही है, है ना, तो हर चार महीने के अंदर जो है ये अपनी स्थिति जो है उसको चेंज करती हुई दिखाई देगी। बिल्कुल बिल्कुल जो है मतलब चार महीने के अंदर इसकी आ, मैं बोल सकता हूं सिचुएशन जो है या स्थिति जो है वो परिवर्तित होती हुई दिखाई देती है। वो कैसे परिवर्तित होती है? वो ऐसे परिवर्तित होती है कि आप पहली सिचुएशन देखते हो, ये वाली, ये वाली स्थिति देखते हो आप, ठीक, ये मान लो मतलब आप कैमरे की तरफ जो है वहीं पे सिंपल सा कि ये सूर्य है, ठीक, यहाँ पे चारों तरफ चक्कर लगा रही है, या ये मैंने मान लिया ये सूर्य है, यहाँ पे चक्कर लगा रही है। ये पहली कंडीशन जो है आपको ये दिखाई देगी, ये वाली दिखाई देगी आपको। अब इस कंडीशन के अंदर आपको क्या देखने को मिल रहा है कि साहब ये मतलब आ, सिंपल सा दक्षिणी ध्रुव जो है ये सामने है, ठीक है, और फिर घूमती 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 चार महीने बाद में ऐसे आएगी। अब देखो क्या कोई ध्रुव सामने दिखाई दे रहा है आपको, दक्षिणी या उत्तरी? कोई भी ध्रुव नहीं दिखाई दे रहा होगा आपको। अब घूमती घूमती चार महीने बाद जो है ये ऐसे आ जाएगी। अब ऐसे आई तो आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये उत्तरी ध्रुव जो है ये सामने दिखाई दे रहा है, दक्षिणी ध्रुव छुप चुका है। और फिर चार महीने बाद में ये आ जाएगी इस तरीके से, ठीक है। अब देखो आपको क्या दिखाई देगा कि सब दोनों ध्रुव जो हैं वो बराबर झुकाव है इनके, ठीक। पहली स्थिति जो दिखाई दे रही है जहां पे दक्षिणी ध्रुव पे यानी कि मकर रेखा पे, ये है 22 दिसंबर की, ये है 22 दिसंबर की स्थिति। ये दूसरी स्थिति देखोगे ये दिखाई देगी आपको 21 मार्च की। ये स्थिति देखोगे ये दिखाई देगी जब कर्क रेखा पे सीधी आ रही है 21 जून की। और ये स्थिति देखोगे तो ये वापस दिखाई देती है 23 सितंबर की। तो 23 सितंबर के दिन क्या दिखाई देगा, सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती हैं और स्थिति में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर झुका नहीं होता है। सही बात है, जब कर्क रेखा पे होती है उस वक्त आपका उत्तरी ध्रुव सूर्य की तरफ झुका होता है, और जब दिसंबर में मकर रेखा पे होती है तब दक्षिणी ध्रुव ध्रुव जो है वो सूर्य की तरफ झुका होता है। यहाँ पे पृथ्वी पर समान ताप रहेगा, ये विश्व की स्थिति में संपूर्ण पृथ्वी पर समान ताप रहेगा आपका। अपने कक्षीय समतल पर पृथ्वी के अक्ष का कोण है, कक्षीय समतल पर है ना, या अक्षीय तल पर, अक्षीय तल पे देखने को मिलती है। सर यहाँ पे गलत दे रखे हैं ऑप्शन ही इसके गलत है, क्वेश्चन ही गलत है, ठीक। नेक्स्ट सर, यहाँ पे अगला क्वेश्चन एक टाइम का है कि दो शहर एन और एम ग्रीनविच से क्रमश 15 डिग्री पूर्व और 15 डिग्री पश्चिम में अवस्थित हैं। इन दोनों शहरों के मध्य कितना अंतर देखने को मिलेगा आपको, है ना। दो शहर देखने को मिलते हैं आपको, ए और एम, और ये एन और एम, और ये ग्रीनविच से 15 डिग्री पूर्व और 15 डिग्री पश्चिम में। मान लीजिए ग्रीनविच रेखा है 0 डिग्री, ये 15 डिग्री पूर्व है आपका, ठीक है, और ये 15 डिग्री पश्चिम है आपका। दोनों शहर के मध्य अंतरल अंता, अं, दोनों शहर के मध्य अंतर समय का हर 15 डिग्री में एक घंटे का अंतर होता है, है ना, हर 15 डिग्री में एक घंटे का अंतर होता है। पश्चिम से पूर्व में आओगे, समय जो है हमेशा प्लस करोगे। जीरो डिग्री पे आए, एक घंटा प्लस कर लिया, फिर यहां से 15 डिग्री पे आए, फिर इसके अंदर आपने एक घंटा प्लस कर लिया, दो घंटे प्लस हो गए आपके, दो घंटे प्लस हो गए, एक घंटा ये 15 डिग्री का, एक घंटा ये आपका। तो ध्यान रखना यहाँ पे जो इन दोनों समय के मध्य समय का अंतराल होगा वो सदैव दो घंटे का यहाँ पे देखने को मिलता है। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, ऑब्वियस पश्चिम से पूर्व दिशा की तरफ घूमती है पृथ्वी, और इस पश्चिम से पूर्व घूमने की वजह से ही सूर्य जो है आपको हमेशा पूर्व से उदय होता हुआ दिखाई देता है। पश्चिम से पूर्व जो है घूमने के कारण सूर्य आपको पूर्व से उदय होता हुआ दिखाई देता है।
जैसे जैसे हम पूर्वी गोलार्ध से पश्चिमी गोलार्ध की ओर जाते हैं तो देशांतर रेखाओं का आकार पूर्वी गोलार्ध से पश्चिमी गोलार्ध, ध्यान रखना यह है पृथ्वी, यह है आपका पूर्वी गोलार्ध और यह है आपका पश्चिमी गोलार्ध। पूर्वी गोलार्ध से आप पश्चिमी गोलार्ध की तरफ जा रहे हो तो यह कह रहा है कि यहां पे देशांतर रेखाओं के आकार में क्या परिवर्तन दिखाई देगा। सर मेरे को तो कोई परिवर्तन नहीं दिखाई दे रहा है। मैं पूर्व से पश्चिमी गोलार्ध की तरफ जाता हूं तो देशांतर रेखाओं के आकार में किसी भी तरीके का अंतर नहीं है, ये क्या रहता है, समान रहता है। अगर मुझसे पूछता, अगर मैं उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की तरफ जाता हूं तो देशांतर रेखाओं के मध्य क्या अंतर देखने को मिलता है, तो देखोगे पहले तो इसकी दूरी जो है वो बढ़नी शुरू होगी इन देशांतर रेखाओं की। भूमध्य रेखा की तरफ आते आते इसकी दूरी जो है बढ़नी शुरू हो जाएगी, भूमध्य रेखा पे सर्वाधिक दूरी बढ़ेगी आपकी। फिर जैसे जैसे दक्षिण में जाओगे तो इनकी दूरी घटनी शुरू हो जाएगी। तो इसका आंसर होता है उत्तर से दक्षिण जाने पर पहले दूरी बढ़ती है फिर घटती है। पर यहां पे पूछा है इसने पूर्व से पश्चिम, तो कोई भी किसी भी प्रकार का अंतराल आपको नहीं देखने को मिलेगा पूर्व से पश्चिम दिशा की तरफ जाने पर इन देशांतर रेखाओं में। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी दिवस की तो बात हो ही गई है आपकी। विषुव के दिन सूर्य सीधी किरणें चमकती हैं, तो ऑब्वियस ये विषुवत रेखा पे सीधी चमकती हैं आपकी। नेक्स्ट, पृथ्वी के द्वारा सूर्य के चारों ओर घूमने को कहा जाता है, तो ये आपका घूर्णन कहा जाएगा, ये भी सिंपल सा है आपका। एक यहाँ पे ध्यान रखना प्रदीपन व्रत, ये प्रदीपन व्रत भी पूछ लेता है कई बार। प्रदीपन व्रत क्या होता है? वह व्रत रेखा जो कि अंधेरे और उजाले को अलग करती है। कैसे सर, अंधेरे और उजाले को अलग करने वाला प्रदीपन व्रत कौन सा होगा? ये जो सामने हिस्सा आ रहा है ना, यहाँ पे दिन है, जो पीछे है ये रात है। आपको ये जो रोशनी वाला इलाका दिखाई दे रहा है ना, वो आपको ये इलाका दिखाई दे रहा है, पीछे जो है यहाँ पे सूर्य का प्रकाश नहीं है, ये रात है। ये जो व्रत होगा ये कहलाया जाएगा आपका प्रदीपन व्रत, जो कि अंधेरे और उजाले वाले क्षेत्र को अलग अलग करता है। कभी देखो आप शाम के समय है ना सूर्य अस्त होते हुए देखना, या कभी सूर्य उदय होते हुए देखना, सुबह सुबह उदय होने से पूर्व पांच मिनट पहले सूर्य जब निकलने को होता है ना तब देखना आप, जब उदय नहीं हुआ हो तब बैठ जाना देखने के लिए, और उदय होते हुए उसको देखना गौर से, या शाम को जब अस्त हो रहा है तब देखना, आपको पता है क्या दिखाई देगा? मतलब ऐसे दिखाई देगा कि <clears throat> सूर्य जो है धीरे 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 ढल रहा है, ढल रहा है, ढल रहा है, आधा आपको जब दिखने लग जाए सूर्य तब गौर से देखना शुरू करना, आपको दिखाई देगा इतना सा किनारा, फिर वो चला जाएगा। आप देखोगे कि धीरे धीरे जो है ना वो उजाला इस तरीके से आकाश में से पीछे की तरफ नीचे उतर रहा है। कभी गौर से देखना आप, तो ये उजाला नीचे उतरता हुआ दिखाई देता है ना, यही होता है एक प्रदीपन व्रत, जो कि आपका अंधेरे और उजाले वाले क्षेत्र को अलग करता है। ठीक है दोस्त, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। ओके, तो प्रदीपन व्रत वह क्षेत्र जो अंधेरे और उजाले को जो है अलग करता हुआ दिखाई देता है।
आ, सुषमा जी इसमें दो घंटे में आपको कोई डाउट है कि दो घंटे का अंतराल कैसे आएगा? आप एक घंटे का अंतराल मान रहे हैं क्या इसमें? है जी सर, आप एक घंटे का, देखो यहाँ पे क्या कह रहा है क्वेश्चन, देखो आप क्वेश्चन में कह रहा है ये आपका दो शहर एन और एम ग्रीनविच से पंद्रह पूर्व और पंद्रह पश्चिम में अवस्थित हैं, है ना। तो मान लीजिए आप सुषमा जी कि जीरो डिग्री जो है इसको ग्रीनविच बोलते हैं अपन, यही तो ग्रीनविच है ना अपना। अब इसके पंद्रह डिग्री पूर्व में आ जाइए आप, पंद्रह डिग्री पूर्व में ये शहर मान लिया मैंने, ठीक है, और यहां पे पंद्रह डिग्री पश्चिम में मैं आ गया, यहां पे मैंने ये शहर मान लिया पंद्रह डिग्री पश्चिम में, ठीक है। ये शहर एन शहर है और ये शहर आपका एम शहर है। अब सिंपल सा अगर मैं आपसे पूछूं तो आप बोलोगे कि सर पश्चिम से पूर्व की तरफ आते हुए समय प्लस करते हो और आपका ग्रीनविच से आप जब पश्चिम की तरफ जाते हो तो समय को माइनस करते हो, आप यही कहेंगे मेरे को, है ना। <coughs> मान लीजिए यहां पे आपका सुबह के आठ बज रहे हैं, एट ए एम हो रहा है, यहां पे क्या टाइम होगा? आप बोलोगे सर एक घंटा बढ़ा लो यहां पे, आप यहां पे नाइन ए एम हो रहा होगा एम शहर पे, और मैं पूछूं एन शहर पे, आप बोलोगे सर एक घंटा कम कर लो यहां पे, यहां पे सेवन ए एम हो रहा होगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है? ये कह रहा है इन दो शहरों के समय में कितना अंतर पाया जा रहा है। देखो जरा सात और नौ कितना अंतर मिला, दो घंटे का अंतर मिला आपको, सिंपल सा जो है दो घंटे का अंतर मिला आपको, है ना। या फिर पंद्रह डिग्री और पंद्रह डिग्री यानी कि तीस डिग्री, दोनों शहर के मध्य तीस डिग्री का अंतराल है तो दो घंटे का अंतराल है। दो शहर के मध्य साठ डिग्री का अंतराल है तो चार घंटे का अंतराल है। दो शहर के मध्य आपका पिचहत्तर डिग्री का अंतराल है तो पांच घंटे का अंतराल है, है ना। हर पंद्रह डिग्री पे आपका एक घंटा बढ़ता चला जाएगा, है ना। चलिए जी, देखो कोई भी डाउट है पूछ सकते हो आप। चंद्रमा का एक भाग दिखाई देता है, ये बस ये लगभग लगभग जो है पृथ्वी के द्वारा सूर्य के चारों तरफ घूमने का इसको प्रदीपन व्रत कहा जाता है। ये कुछ घूर्णन वूर्णन के कुछ बेसिक से सवाल थे। एक क्वेश्चन बनता है एसएसटी के अंदर, केवल केवल एक क्वेश्चन बनता है आपका एसएसटी के अंदर। इसके अंदर जो क्वेश्चन बनेंगे ना वो आगे वाले, जैसे पृथ्वी के अंदर आपको विंड सिस्टम देखने को मिलता है, भूकंप देखने को मिलता है, ज्वालामुखी देखने को मिलता है, वहां से बनते हैं अल्टीमेट क्वेश्चन आपके ग्रेड सेकंड के अंदर, है ना। भूकंप वाला चैप्टर हो गया एसएसटी में, ज्वालामुखी वाला जो हो गया वहां से आपका, ठीक। आ, तो आप जो है उसको जो है मतलब कल से मतलब डेली शाम को सात बजे क्लास रहेगी, आप देख सकते हो उसको, लाइव रहेगी। और बाकी आप जो भी आपके कोई डाउट हैं तो प्लीज़ आप शेयर कीजिए, और इस क्लास को जो है ज़्यादा से ज़्यादा आपके जितने भी दोस्त हैं ग्रेड सेकंड की तैयारी कर रहे हैं तो एसएसटी का पूरा कंप्लीट जो है क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे करवाऊंगा, ठीक। तो आज तो एक छोटा सा टॉपिक था इसलिए ड्यूरेशन मैंने इतना लंबा नहीं रखा है, बट ड्यूरेशन आपको जो है इन क्लासेस का आने वाले टाइम पे एक एक घंटे का देखने को मिलेगा।
तो I hope so यहाँ तक की चीजें आपको समझने में आई होंगी। उसके अलावा अगर आप राजस्थान में किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पे आपको जितने भी कोर्सेज हैं वो देखने को मिलेंगे। और उसके अलावा आप जो लाइव क्लासेज हैं हमारी वो ले सकते हैं, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन जो है आप वो ले सकते हैं। यहाँ पे आपको live test series के साथ साथ में मैं बोल सकता हूँ आपको जो आ, हमारी प्लस क्लासेज हैं वो भी मिलेंगी, पीडीएफ मटेरियल जो है वो भी दिया जाएगा और आंसर राइटिंग अगर आप आरएस की तैयारी कर रहे हैं तो वो भी यहाँ पे करवाई जाएगी। अनअकैडमी लाइट केवल केवल टेस्ट सीरीज के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं और डिस्काउंट के लिए यहाँ पे कोड यूज कर सकते हैं TTLIVE। जैसे ही आप ये कोड यूज करेंगे तो आपको यहाँ पे हम लोग जो है ट्वेंटी परसेंट ऑफ जो है वो आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट आगे आप यहाँ पे अगर तैयारी कर रहे हैं राजस्थान के अंदर टेस्ट सीरीज जो है ये ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री टेस्ट सीरीज आपको अनअकैडमी ऐप पे देखने को मिलेगी। उसके अलावा सक्षम कोर्स हमारा एक दिसंबर से आ ही रहा है, इसकी मैंने बात कर ली है। एक कोर्स जो है हमारा प्रेजेंटली सीईटी का चल रहा है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। एसआई का कोर्स चल रहा है, आप ये भी ज्वाइन कर सकते हैं। और ट्वेंटी परसेंट ऑफ का जो बेनिफिट है ये आपको तीस दिसंबर तक मिलेगा, सॉरी तीन दिसंबर तक मिलेगा। तो तीन दिसंबर तक आप ज्वाइन कर सकते हैं और घर बैठे अपनी तैयारी कर सकते हैं। अनअकैडमी पर आपको मतलब ये जो हमारा यूट्यूब चैनल है आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। तो फिर मिलते हैं। छोटा सा टॉपिक है वो भी, कौन सा सर, कौन सा वाला छोटा सा टॉपिक है शेखर? तो ठीक है, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट अपन कल नेक्स्ट सेशन में। राजस्थान ज्योग्राफी सुबह ग्यारह बजे अपनी स्पेशल क्लास में चल रही है। तो तब तक के लिए thank you, good bye and have a nice day.